नमस्कार। सारे बीसीएन के दर्शकों को नवरात्रि के आने वाले पर्व को बहुत सारी शुभकामनाएँ। और नवरात्रि जैसे कि आप जानते हैं माता शक्ति के दिन होते हैं, ये नौ दिन होते हैं, दशहरा मिला के दस दिन होते हैं। और इस हमारे सनातन धर्म के अंदर नवरात्रि का बहुत महिमा मंडन किया गया है और इसको कितना गुणगान करेंगे करेंगे ये माता शक्ति के बारे में कम है। क्योंकि देखिए, हम शक्ति स्वरूपा बोलते हैं माता दुर्गा या माता लक्ष्मी या सरस्वती काली को, लेकिन देखिए शक्ति क्या है। शक्ति एक्चुअली वो चीज है जो हमको कार्यान्वित करने के लिए शक्ति देता है, यानी हमको प्रोत्साहन देता है। अब समझो कोई बल्ब है, बल्ब के अंदर अगर लाइट नहीं है, करंट नहीं है उसके अंदर, तो एमएससीबी का तार नहीं जुड़ा है तो वो बल्ब जलेगा नहीं। उसी प्रकार से समझो हमारे कोई लैपटॉप है, लैपटॉप में अगर उस पर सॉफ्टवेयर नहीं है और लैपटॉप के अंदर कनेक्शन नहीं है, बिजली का कनेक्शन नहीं है, तो लैपटॉप काम नहीं करेगा। उसी प्रकार से ये जो नवरात्रि है, नौ देवियों का है, माता दुर्गा का है, नौ दुर्गा का है, और ये पूरा पूरा शक्ति प्रदान होता है। अब देखिए, यत्र पूज्यन्ते नारी तत्र तत्र देवी देवी देवता रहते हैं। जहां पे अपना नारी को पूजा जाता है वहां देवी देवता का वास रहता है। यानी कहने का बात क्या है, हमारे सनातन हिंदू धर्म में पहले बोला गया है कि नारी को मान सम्मान, नारी को पूजा, यही नवरात्रि का महत्व है। और ये एक छोटा सा वर्ग है जो मैं बता रहा हूं, लेकिन इस नवरात्रि का अगर बारे में बोलेंगे तो शायद दस एपिसोड्स भी कम पड़ेंगे अपने को। लेकिन एक समझने की बात क्या है, देखो जो शक्ति होती है, शंकर भगवान है, शंकर भगवान आकर अपने प्रलय के देवता है, उनकी शक्ति है माता पार्वती, माता काली, और भगवान विष्णु सब पालन करता है, उनकी शक्ति है माता लक्ष्मी जो संपन्नता देती है। उनके बगैर इस संसार में कोई चीज संपन्न नहीं हो सकता। ना वस्त्र मिलेंगे, ना आभूषण मिलेंगे, ना सुख सुविधा, ना घर में सुख शांति रहता है। और भगवान ब्रह्मा सृष्टि के रचयिता है, लेकिन उनकी जो पत्नी है, उनकी जो अर्धांगी माता सरस्वती हैं, जो विद्या की अधिष्ठात्री अधिष्ठात्री देवी देवी है, और उन माता के बगैर इस संसार में ज्ञान का कोई भी हो नहीं सकता, ज्ञान का कोई विस्तार नहीं हो सकता। तो ये शक्ति का ही पूरा संसार है। इस संसार को चलाने वाली माता शक्ति है जो पूरा चलाती है। देखिए, आज इस नवरात्रि को हम अगर जान पाए, कुछ समझ पाए नवरात्रि का जो इंपॉर्टेंस है या प्रमुखता है, ऐसा है। ये नवरात्रि चालू हो रहा है अपना 26 सितंबर 2022 को, जो सोमवार का दिन आता है, और हस्ता नक्षत्र में अपना मा, माता का नवरात्रि चालू हो रहा है। अश्विन मास के शुक्ल पक्ष तिथि को, प्रथम प्रतिपदा तिथि को अपना नवरात्रि चालू होता है हर साल के। ये साल का जो नवरात्रि है, हस्ता नक्षत्र में इसका घट स्थापना होता है, हस्ता नक्षत्र में इसका प्रादुर्भाव प्रादुर्भाव हुआ है। तो इसके चलते इस नवरात्रि के फल बहुत अच्छे मिलेंगे लोगों को और बहुत सुख खुश सुख सुविधा मिलने वाला लोगों को इस नवरात्रि में। और इस नवरात्रि के बाद खास करके गुरु का दृष्टि होने की वजह से, मंगल का दृष्टि होने की वजह, गुरु का दृष्टि होने की वजह से इस नवरात्रि पे इन इसमें जो व्रत करेंगे, पूजा करेंगे, उनको विशेष उसका फल मिलने का योग बनता है इस नवरात्रि का। इस नवरात्रि का देखिए, इस नवरात्रि में घट स्थापना जो मुहूर्त होता है अपना, सोमवार को 26 तारीख सितंबर को छह बजकर ग्यारह मिनट से लेकर साढ़े सात बजे तक का है, सात इक्यावन तक का बोला जाता है, लेकिन सात इक्यावन का मानते नहीं है क्योंकि साढ़े सात बजे सोमवार को अपना राहु काल चालू हो जाता है। इसके चलते हम उसको सात बीस तक का ही मानेंगे। तो ये होगा अपना घट स्थापना का सवेरे का मुहूर्त। दोपहर का है अपना अभिजीत मुहूर्त है, जो आपको बारह बजे से लेकर साढ़े बारह बारह छत्तीस तक का आता है, साढ़े बारह तक आधे घंटे का लगभग आधा पैंतीस मिनट का मुहूर्त है। अभी इस मुहूर्त में आप घट स्थापना कर सकते हैं। अगर समझो सवेरे का भी नहीं हो पाया, दोपहर का भी नहीं हुआ, कई लोगों को अड़चन रहता है, कुछ काम काज रहता है, वे लोग क्या कर सकते हैं, चौगड़िया के मुहूर्त में लाभ का मुहूर्त आता है साढ़े तीन बजे से लेकर पांच बजे तक का शाम को, फिर पांच बजे से लेकर साढ़े छह बजे तक का जो अमृत मुहूर्त है उसमें आप घट स्थापना कर सकते हैं। ये अन्यथा जिससे नहीं होता उनके लिए है। देखिए ये हो गया अपना घट स्थापना। घट स्थापना का तो नियम तो सब लोग जानते ही हैं, कैसे करना क्या करना। इसके अलावा देखिए अपना अष्टमी का चर्चा करेंगे। अष्टमी आकर दो तारीख को है, दो दो तारीख अक्टूबर अक्टूबर दो तारीख को है, वो आता है दिन रविवार आता है, छह बजकर सैतालीस मिनट से लेकर आ, अगले दिन यानी तीन तारीख अगले दिन सोमवार को चार बजकर सैंतीस मिनट तक का अपना अष्टमी का मुहूर्त। इस बीच में आप अष्टमी का जो भी आपका कन्या भोजन है या आपका जो अष्टमी का दुर्गाष्टमी का जो विशेष पूजा होता है, व्रत है, जो पूरा पालन करना वो कर सकते हैं। और इसके बाद नवमी आता है अपनों तीन तारीख को, अक्टूबर के तीन तारीख को चार बजकर सैंतीस मिनट के अड़तीस मिनट के बाद चालू होता है, चलता है चार चार तारीख को दो बजकर बीस मिनट तक का दोपहर तक का अपना नवमी का ये है। इस बीच में आपके नवमी का जो भी पूजा पाठ है, उद्यापन जो भी आपको करना है वो कर सकते हैं आप नवमी का। और देखिए इसमें नवरात्रि में हम विशेष क्या मानते हैं, सबसे पहली बात जानने के लिए नवरात्रि में शक्ति का माता का पूजा तो होता ही है। कैसा है, अगर हम जो इस शक्ति स्वरूपा संसार माता है, जैसा सूरज चंद्र चंद्रमा चांद सितारे, ये जो खेत खलियान वृक्ष फल फूल जो हमको मिलते हैं, ये सब शक्ति के स्वरूप है। इसके अनुसार ही हमारे घर में जो निवास करते हमारे माता बहनें, हमारे जो बेटियां हैं, हमारी जो जिनको हम आ, अपने माता मानते हैं, बहन मानते हैं, पत्नी मानते हैं, वे सब शक्ति स्वरूप है। खास करके इस नवरात्रि में आप कोशिश करें, जो भी दर्शक हैं देख रहे हैं, इस नवरात्रि के अंदर खास करके कोई भी स्त्री का अपमान न करे और सारे स्त्रियों का मान सम्मान सम्मान करे और स्त्रियों को खास करके उनका कुछ वो उनको कुछ कष्ट है, परेशानी है, उनको क्लियर करके दे, उनको हेल्प करे, उनको मदद करे। जिन बेटियों की शादी में दिक्कत है उनको मदद, बेटियों की शादी के लिए मदद करे, या घर में कोई माता बहन भाभी कोई बहन है, उनको प्रॉब्लम्स है कुछ, उनके प्रॉब्लम्स पूछो और उनको क्लियर करके दो। ये होता है शक्ति स्वरूपों का पूजा विधान। और दूसरा कैसा है, अपना जो पारंपरिक पूजा है, इसके अंतर्गत आप जो अखंड ज्योत जलाना, उपवास करना, कन्या पूजन करना और ये जो हम लोग खाना भोज वगैरह खिलाते वो कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात मानने वाली ऐसी है नवरात्रि के अंदर, अपने स्त्रियों का, हमने हमारे जो आसपास की जो स्त्रियाँ हैं, उनका मान सम्मान बहुत ज़रूरी है, उनके कीमत को समझना ज़रूरी है। कई लोग हम साथ रहते लेकिन कीमत नहीं समझ पाते, ये बहुत बड़ी दुख की बात है। जय, जैसे हम शक्ति का कीमत, समझो हमारे पास अभी बिजली है या कोई पानी है, उसका हम अगर कीमत समझते हैं, कल चल के हमको उस पानी का किल्लत नहीं रहेगा, बिजली का किल्लत नहीं रहेगा। उसी प्रकार से आज हम लोग अगर हमारे साथ जो हमारे माता बहन रहते हैं, हमारी पत्नी रहती है, हमारे जो भाभी रहती है, बहन रहती है, उनका कीमत समझना, उनको मान सम्मान देना शुरू करे तो वो शक्ति स्वरूप हमारे लिए उतना ही आशीर्वाद बनकर आएँगे जितना देवी माँ का आशीर्वाद होता है। और ये सत्य है। और दूसरा बात कैसा है, देखो ये जो नवरात्रि हम बोलते हैं, नवरात्रि क्यों बोला जाता है? इसीलिए क्यों ये जो नौ दिन है या नवरात्रि सिर्फ़ रात को ही इसका महत्व ज़्यादा है। माता का पूजन करना, माता का जाप करना, ध्यान करना, रात को दिन में हवन करना, जाप करना चाहिए, रात को बैठ के माँ का भजन करो, माँ का सिमरन करो, माँ का जाप करो, माँ का ध्यान करो, ये सबसे श्रेष्ठ माना गया है। जो नवरात्रि के अंदर रात्रि के नौ बजे के बाद जो आपको सिद्धि मिलता है पूजा पाठ के अंदर, वो दिन में उतना नहीं होता जितना रात को मिल पाता है। हालाँकि अलग बात है कि सब लोग रात को बैठ के नहीं कर पाते हैं, लेकिन ये जो कौन करते हैं, शाक्त जो होते हैं, यानी जो तंत्र पूजा करते हैं या शाक्त जो माता के उपासक होते हैं, वो विशेष करके रात को बैठ के इस नवरात्रि में पूजा पाठ करते हैं। और ये नवरात्रि मनाने का विशेषता ये भी एक है कि ऋतु बदलता है ना, अपना क्लाइमेट बदलता है। क्लाइमेट बदलने की वजह से नवरात्रि के अंदर हम जो उपवास करते हैं उससे भी अपने को शारीरिक लाभ होता है। और ये नौ दिन हम लोग हम लोग जो उपवास करते हैं या कम खाना खाना कर, कोशिश करने से क्या होता है, अपना प्राण शक्ति बढ़ता है। प्राण शक्ति बढ़ने से अपना सुषुम्ना नाड़ी के ऊपर ज़्यादा अपना सक्रिय होता है। सुषुम्ना नाड़ी सक्रिय होने से क्या होता है, अब हम जो पूजा पाठ करते हैं, हम जो व्रत करते हैं, हम जो जाप करते हैं, उसका फल दुगना मिलता है और माता का कृपा मिलने में अपने को रास्ता मिलता है। ये होता है तात्पर्य। और दूसरा ये देखो, ये समझते हैं अपन कि नौ देवी यहाँ यानी नौ नवरात्रि है, नौ देवियाँ कौन से हैं? शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कूष्मांडा, स्कंद मात्रा, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी, सिद्धात्री, यानी ये नौ माता हैं। नौ माताओं को भी हमारे नौ ग्रहों से तात्पर्य है, क्योंकि हमारे ज्योतिष शास्त्र का कार्यक्रम है। इसके अंदर हम ये जानेंगे कि ये नौ ग्रहों का तात्पर्य संबंध कैसा है माता के साथ, या माता का संबंध कैसे नौ ग्रहों के साथ है। पहले देखिए, हम बात करते हैं माता का पहला स्वरूप शैलपुत्री। शैलपुत्री वो रूप होता है जिसमें माता ने दक्ष के, जैसे आप सब लोग तो जानते हैं, दक्ष के हवन कुंड में माता ने अपने आप को प्रज्वलित करके अपने शरीर को त्याग किया। फिर माँ पर्वत पर्वतराज के घर में जन्म लेती हैं पार्वती के रूप में। जो पार्वती बनने के पहले माता का ये जो शैलपुत्री रूप है उसी को माना जाता है। ये शैलपुत्री रूप जो रहता ना, ये भगवान सूरज का द्योतक है। यानी शैलपुत्री, माता शैलपुत्री का जो जो लोग पूजा करेंगे, जो जो लोग ध्यान करेंगे पहले दिन, उनका सूर्य भगवान अगर पत्रिका में वीक है, कमजोर है, तो उनको बहुत अच्छा फल मिलेगा। तो इसको क्या करना है, माता शैलपुत्री को कोई मीठा भोग लगाए और गुड़हल का जो फूल, जो जासवंत का फूल बोलते हैं, वो फूल अगर माता को चढ़ाते हैं तो उस पर विशेष कृपा मिलता है भक्तों को उस दिन पे। और उनका सूर्य अगर जिसके पत्रिका में ठीक नहीं है उनको अच्छा होता है, या जिनके पत्रिका में सूर्य को, सूर्य संबंधित काम है उनका, या कुछ सरकारी काम है, कानून संबंधित काम है, या कोई उनका सेंट्रल गवर्नमेंट का काम है, उससे उनको बहुत अच्छा फल मिलेगा। दूसरा है अपना माता का स्वरूप ब्रह्मचारिणी। देखो ब्रह्मचारिणी रूप जो है ना, ये तपस्या का रूप है, ये स्वाध्याय का रूप है, और ये अपना पूजा पाठ और नियम नियम का, ये आता है शनि ग्रह के, शनि ग्रह आता है माता ब्रह्मचारिणी के अंतर्गत। तो शनि ग्रह भी देखो नेम नियम न्याय के स्वामी हैं, परमात्मा वो ग्रह हैं। तो ब्रह्मचारिणी रूप, ब्रह्म माता ब्रह्मचारिणी के अंतर्गत ही शनिदेव आते हैं। जो जो माता ब्रह्मचारिणी का पूजा करते हैं, जो ध्यान करते हैं, उनका शनि ग्रह ऐसे ही ठीक आएगा। दूसरा है अपना माता का स्वरूप चंद्रघंटा। ये चंद्रघंटा जो है माता का, ये जो ध्वनि के द्वारा अपने चंद्र अपने जो घंटानाद ध्वनि है माता का हुंकार है, उसके द्वारा माता सारे दुष्ट शक्तियों का नाश करती है, अंधकार के अंदर उजाला भरती है। तो ये चंद्रघंटा माता के अनुसार ये अंतर्गत आते हैं चंद्रदेव। दो लोग चंद्रघंटा माता का पूजा करते हैं, जाप करते, ध्यान करते, उनका चंद्र भगवान जो चंद्र ग्रह है उनका ठीक आता है। चौथा है अपना कुष्मांडा। देखो कुष्मांडा, माता कुष्मांडा का जो स्वरूप है वो ऐसा है कि समझो ये जो नौ देवी हैं, ये हमारा इसका तात्पर्य मैं इसके बाद बताऊंगा आपको, लेकिन इसको पहले आप कुष्मांडा को समझते हैं। कुष्मांडा देवी के स्वरूप के अंतर्गत आता है अपना गुरु ग्रह। जो लोग माता कुष्मांडा का पूजा करते हैं, पीले रंग के वस्त्र माँ को देते हैं, पीले रंग के फूल चढ़ाएंगे माँ को, और पीले रंग के फूल साथ में हल्दी चढ़ाते हैं माँ को, उनका गुरु ग्रह ठीक आता है। और अगला आता है अपना स्कंद माता। स्कंद माता आकर भगवान कार्तिकेय की माता का स्वरूप का वो माता का सूचक है। तो स्कंद माता के रूप, जो स्कंद माता का पूजा करते हैं उनका मंगल ग्रह ठीक आता है, मंगल का शक्ति मिलता है। अगर उनके पत्र का मांगलिक दोष है या मंगल ठीक नहीं है, विवाह में अड़चन है या कोई कष्ट है उनके ऊपर, स्कंद माता का पूजा करने से उनको शक्ति भी मिलता है, मंगल का जो कष्ट है वो निवारण होता है। अगला है अपना माता कात्यायनी। कात्यायनी यानी माता वो षोडशी रूप यानी सोलह साल की पंद्रह साल की लड़की का एक उम्र है माँ का उसमें, तो माँ षोडशी रूप में रहती है कात्यायनी में। तो कात्यायनी माता माता कात्यायनी का पूजा करने से शुक्र के जो संबंधित ग्रह के अड़चन है, शुक्र के संबंधित जो दोष है पत्रिका में, वो ठीक आता है। तो माता कात्यायनी को शुक्र को ठीक करने के लिए क्या करना है, सफेद रंग के फूल अर्पित करे माँ को, सफेद रंग का बताशे अर्पित करे माँ को, और सफेद रंग की मिठाई अगर अर्पित करते हैं शुक्र ग्रह ठीक आता है अपना।
अगला है अपना माता का स्वरूप है कालरात्रि। देखो, कालरात्रि का जो शक्ति है अनंत है, क्योंकि कालरात्रि माता काली के समान होती हैं। तो कालरात्रि का जो पूजा करते, जो लोग उनका जाप करते हैं, उनका जो सेवा करते हैं, उनके लिए राहु ग्रह ठीक होता है, क्योंकि राहु आके तमस है, अंधेरे का सूचक है। और कालरात्रि या कालरात्रि माता के अंधेरे के अधिष्ठात्री देवता देवी है। तो कालरात्रि का पूजा करने से जो अंधकार में जो छुपे हुए राज है, अंधकार में जो छुपे हुए शक्तियां हैं और अपने को आगे चल के थोड़े कष्ट वाले दिन है वो ठीक होते हैं और अपने को अद्भुत शक्ति का लाभ होता है, शक्ति का संचार होता है। कालरात्रि का पूजा करने से जो तांत्रिक चीजें, जो अद्भुत चीजें, जो मिस्टीरियस चीजें रहते हैं, उन चीजों के बारे में जानने को अपने को शक्ति मिलता है माता कालरात्रि की पूजा करने से। और कालरात्रि का पूजा करने से राहु संबंधित जो दोष है पत्रिका में वो निकलता है। लास्ट अगला आखिर में है अपना माता का नौवां रूप है माता सिद्धिदात्री। देखो, सिद्धिदात्री का रूप जो है ये सारे सिद्धियां प्रदान करने वाली होती है माँ। और ये माँ क्या करती है, भक्तों का ये आठ दिन का जो पूजा है उसको सब देखते हुए नौवें दिन के अंदर माँ भक्तों का जो मनोवांछित फल है, सिद्धि है, सिद्धि यानी वो जरूरी नहीं हमको कोई सिद्धि मिले, सिद्धि यानी ऐसा है कि हमारे मन में कुछ कामना है, भाई हमको पास होना है, हमारा ये बच्चे का तबीयत ठीक आना है, हमारे हस्बैंड को अच्छी नौकरी मिले, हमारे माता पिता का स्वास्थ्य अच्छा, ऐसा कुछ जो अच्छे मनोकामना करते हैं, सिद्धिदात्री माँ वो नौवें दिन के उपवास या नौवें दिन के पूजा पाठ के वजह से वो माँ आपको फल देती है। तो केतु आकर जैसा लास्ट ग्रह है, केतु मोक्ष का कारक है और केतु एक उच्च पदवी का कारक है, केतु एक विजय का कारक है, उसी प्रकार से माता सिद्धिदात्री भी विजय देती है, मोक्ष देती है और अखंड ज्ञान देती है। अब देखिए माता नवरात्रि के अंदर जो सरल तरीके से क्या करना चाहिए। देखो, जिनको सामर्थ्य है वो दुर्गा सप्तशती का पाठ करते हैं, जिनको सामर्थ्य नहीं है वो क्या करें, रोज माता के मंदिर जाएं, दुर्गा चालीसा का पाठ करें। अगर समझो पाठ करने भी नहीं आता अपने को, अगर समझो पढ़ने लिखने भी नहीं आता, वो क्या कर सकते हैं, वो लोग क्या कर सकते हैं, सिंपल भजन है छोटा सा, जय जय दुर्गे दुर्गति नाशिनी, जय जय काली काल विनाशिनी। फिर से सुन लीजिए, जय जय दुर्गे दुर्गति नाशिनी, जय जय काली काल विनाशिनी। अगर इस छोटे से भजन को भी निरंतर उठते बैठते खाते पीते आते जाते भी जाप करते रहे माँ के नवरात्रि के अंदर, माँ अनंत कृपा करती है उन भक्तों पे, क्योंकि भक्त पराधीन होती है माँ। माँ कभी भी भक्त पराधीन होती है, वो ज्ञान से नहीं मिलती है, ज्ञान से समझ में आती है, लेकिन मिलती है भक्ति से, मिलती है प्रसन्न, मिलती है अपना संपूर्ण तरीके से हम लोग माँ को समर्पित होना चाहिए, सरेंडर होना चाहिए। जब तक समर्पित नहीं होते वो माँ कृपा नहीं। उसीलिए बोलते हैं माँ को शरणागत दीनार्थ परित्राण परायणे सर्वश्रेयार्थ देवी नारायणी नमोस्तुते। यानी जो शरण जाता है उनको, जो उनके शरण में रहता है, उनके भक्तों के सारे कष्ट हर कर माता भगवती नारायणी उनके ऊपर कृपा करती उनके सारे कष्ट निकालती है।
और माता को कभी भी प्रसन्न करने के लिए मैं फिर से बोलूँगा, अपने जो इर्द गिर्द माता बहनें हैं, जो स्त्री शक्ति, उनका मान सम्मान करे, उनको रिस्पेक्ट दे, उनको मदद करे, उनको उनके कष्ट दूर करने का कोई यत्न प्रयत्न करे, तो माता इससे अवश्य कृपा करती है हमारे ऊपर। और देखिए, ये माता का नवरात्रि क्यों मनाया जाता है? एक अपना एक पुराणों का कथन ऐसा है कि महिषासुर नाम का राक्षस रहता है, वो ब्रह्मा का तपस्या करता है शुक्राचार्य के बोलने से। तो महिषासुर क्या करता है, भगवान ब्रह्मा का तपस्या करके वरदान ऐसा लेता है कि मुझे कोई देवी देवता, कोई पुरुष मुझे हत्या नहीं कर पाए, कोई मुझे मार नहीं पाए। तब भगवान सब इंद्रदेव सब लोग महिषासुर से परेशान हो जाते हैं क्योंकि वो स्वर्ग पे आक्रमण कर लेता है। तो भगवान इंद्र इंद्र अग्नि वायु वरुण सब भगवान ब्रह्मा के पास जाते हैं और बोलते हैं कि प्रभु ऐसा, तो भगवान ब्रह्मा, भगवान नारायण और भगवान शंकर के पास ले जाते हैं। तो बोलते हैं कि ऐसा ऐसा कष्ट है, क्या करें। तब भगवान शंकर, भगवान विष्णु, भगवान ब्रह्मा के मुख से जो तेज निकलता है, वो तेज से उत्पन्न होती है माता दुर्गा। वो दुर्गा के अलग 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 अनंत कोटि देवता है, वो अनंत प्रकार की उनको शक्तियां देती हैं, उनको शक्तियां प्रदान करते हैं माँ, वो दुर्गा का स्वरूप बनता है। फिर माता दुर्गा को देखकर महिषासुर बोलता है, नहीं मुझे ऐसी स्त्री से शादी करनी है। तो माता दुर्गा बोलती है, जो मुझे इस युद्ध में को जो मुझे हराएगा, मैं उससे वर्ण, उसको पुरुष के रूप में यानी पति के रूप में वर्ण करूंगी। तो महिषासुर को लगता है कि ये तो स्त्री है, मैं इसको हरा सकता हूं। तो महिषासुर क्या करता है, पहले दूत भेजता है तो नहीं होता, फिर बाद में चंडमुंड को भेजता है, उसको माँ समाप्त कर देती है, इसलिए चामुंडा करके बुलाया जाता माँ को। फिर धूम्रलोचन को भेजते भेजता है, धूम्रलोचन को खत्म कर देती है, माने मार देती है माँ, समाप्त कर देती है उसको। और लास्ट में शुंभ निशुंभ को भेजती है, शुंभ निशुंभ को भी हर मार माता। ये जो महिषासुर को मारने का जो प्रक्रिया है, वो मारने की प्रक्रिया के अंदर ये जो नौ दिन युद्ध चलता है, ये नौ दिन का युद्ध का सांकेतिक रूप भी है अपना नवरात्रि, ठीक है। और लास्ट के दिन पे जो नवमी के दिन है, नवमी के दिन पे माँ नवरात्रि नौ नौ नवमी के दिन पे सिद्धिदात्री के रूप में आकर, दुर्गा के रूप में आकर महिषासुर को मारती हैं। जो जिस दिन पे मारती है उसी को माना जाता है, जो जीत का दिन प्रारूप होता है, जो जीत का जश्न मना जाता है या उस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, उसी को बोला जाता है दशहरा। दशहरे का दिन वही होता है जो बुराई के ऊपर अच्छाई का जीत। ये नवरात्रि भी उसी का द्योतक है, नौ दिन के अंदर बुराई के ऊपर अच्छाई का जीत। तो हमने भी क्या करना चाहिए, ये नौ दिनों के अंदर उपवास करते हुए, पूजा पाठ करते हुए अपने अंदर के बुराइयों को मारने का कोशिश करना चाहिए। अपने अंदर काम, क्रोध, लोभ, मोह, मद, मत्सर ये जो भरा हुआ है, दुर्गुण बना, अहंकार भरा हुआ, इसका शमन करना चाहिए। अच्छे गुणों को सीखना चाहिए, बुराई को त्यागना चाहिए ये नवरात्रि में। और ये नवरात्रि में हमने क्या करना चाहिए, कोई भी कुछ पूजा पाठ मालूम नहीं तो सिर्फ जाकर माता को एक लाल रंग का गुड़हल का फूल चढ़ाए, पताशे का भोग चढ़ाए माँ को, और हो सके तो आपके जो बच्चे हैं इर्द गिर्द में, खास करके कन्या बच्चे, उनको मीठा खिलाए रोज तो वो अच्छा होगा। और देखिए इसमें कैसा है, ये नवरात्रि आकर तपस्या या फिर अपना जो अपना ध्यान साधना है उसका द्योतक है। जैसा शैलपुत्री यानी वो बच्चे के स्वरूप में है कोई चीज, सिद्धिदात्री तक का जाने तक का वो पूर्ण पर, पूर्ण प्रज्ञा प्राप्त करता है। उसी प्रकार से कोई भी चीज हम शुरू करते हैं, अनुसंधान शुरू करते हैं, पाठ शुरू करते हैं, अपना कुछ पढ़ाई चालू करते हैं, वो छोटे रूप में शैलपुत्री है ना, छोटे से रूप में कन्या के रूप में, बाद में सिद्ध, वो सिद्धिदात्री के रूप में जाता, महागौरी के रूप में सिद्धिदात्री में जाता है। तो इसका मतलब ये है कि हम छोटे से इससे शुरू करेंगे तो हमको ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता है। ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए हमको नियम में, चंद्रघंटन नियम में आना पड़ता है। कूष्मांडा ने शक्ति से हमको चलना पड़ता है। कात्यायनी हमको, कात्यायनी हमको हमारे अंदर टैलेंट रखना पड़ता है, हमारे अंदर चैतन्य रखना पड़ता है। काल रात्रि यानी सारे चीजें छोड़कर हमको एकत्र एक, एक तरीके से एक, एक, एकजुट होकर, एक एकांत, एक, एक कंसंट्रेशन रखकर अपने को उस चीज को पा सकते हैं। महागौरी यानी सारे कलाओं को सीखना, यानी सारे ज्ञान को एकत्रित करना। सिद्धिदात्री यानी जो इतने सारे आपने यत्न किए, प्रयत्न किए, उसका सिद्धि मिलेगा, उसका आपको फल मिलेगा, वही सिद्धिदात्री होता है। ये नवरात्रि का छोटे से प्रमाण में मैंने आपको समझाया। तो दर्शकों, ये हुआ अपने नवरात्रि के फल। अपना घट स्थापना का मुहूर्त है, अष्टमी है, नवमी का बताया, और दशहरा का दिन तो बुधवार को है, पाँच दस, पाँच तारीख को, दस तारीख को दशहरा के दिन ही माता ने महिषासुर को मारा, भगवान राम ने रावण को मारा, और अर्जुन ने सारे के सारे अस्त्र जो छुपाए थे महाभारत काल में, वो अस्त्र शस्त्र अर्जुन को फिर से मिले दशहरा के दिन ही। और दशहरे के दिन ही उन्होंने सारे कौरवों को पहले उत्तम कुमार के साथ जब गए थे तब उन्होंने मारकर भगाई, अलग कहानी है। तो ये सब चरे अपने पुराणों के इतिहास में, जो पुराणों में लिखा हुआ संकेतिक जो ये है, ये है उसका कहानी है। तो दर्शकों, ये था अपना नवरात्रि का एक विशेष कार्यक्रम अपने ग्रहों के लिए। तो मैं सारे दर्शकों को आ, यही बोलना चाहूँगा कि अपने शक्ति स्वरूपा जो भी हैं उनका मान सम्मान करें, खास करके अपने माता को बहुत मान सम्मान करे, पूजा करे, यानी मन में उनका ऐसा, ऐसा पूजा मान के उनका सेवा करे, अपनी माता की इच्छा को, उनके बातों को कभी काटे नहीं, माता पिता का मान सम्मान करे तो माता प्रसन्न होगी अपने ऊपर, माता सरस्वती, माता काली और माता लक्ष्मी का कृपा बरसेगा अपने ऊपर। तो दर्शकों, इस नवरात्रि का कार्यक्रम यही आपके लिए इतना ही है। खास करके इसको ध्यान रख के आपने चलना है जो मैंने बोला। तो दर्शकों, आपके लिए नवरात्रि का ये कार्यक्रम हमारे बीसीएन की तरफ से आपको इस चीज़ का बहुत बहुत शुभेच्छा नवरात्रि का। जय माता दी, नमस्कार।